ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
कार्यक्रम किसान की बात में आप सभी का स्वागत है। आज के अंक में मैं हूं आपके साथ कोमल भारती
और मैं निरंकार, हमारी ओर से आप सभी को नमस्कार।
नमस्कार।
कोमल, देखिए हमारे किसान जो कृषि का उत्पादन लेते हैं, ये चाहते हैं कि उन्हें अच्छा उससे मुनाफा मिले और वो तब होगा जब अच्छी गुणवत्ता का उत्पाद उनके खेतों में उत्पादित किया जाएगा।
जी। बिल्कुल।
और हम देखते हैं कि उत्पादन बढ़ाने के लिए हमारे किसान रासायनिक खादों का इस्तेमाल करते हैं और वैज्ञानिकों का कहना है कि ये न केवल हमारे वातावरण को प्रदूषित करते हैं बल्कि हमारी भूमि की स्थिति को भी खराब करते हैं, उसके स्वास्थ्य को खराब करते हैं। इसीलिए उनके जो हमारे जो उर्वरक को प्रयोग करते हैं किसान, उनको कम करते हुए जैविक खादों के इस्तेमाल की सलाह दी जाती है, जिससे कि गुणवत्ता है उत्पाद की वो अच्छी रहे, जिससे कि अच्छा दाम मिल सके।
बिल्कुल। और इसके साथ साथ हमारी जो मिट्टी होती है उसकी उर्वरा क्षमता जो होती है वो भी बनी रहे, इसके लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं हम समय समय पर। और हमारे ये कोशिश रहती है हमारे कार्यक्रम के जरिए कि हम अपने किसान मित्र जो भी हैं उनको इस रेडियो के माध्यम से उनको जागरूक करते रहें।
और जैविक खेती के बारे में ही आज हमने अपने कार्यक्रम में आमंत्रित किया है डॉक्टर दिनेश कुमार जी को, जो प्रधान वैज्ञानिक हैं सस्य विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा, नई दिल्ली में। और जो हमारे किसान भाई इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, अगर उनके मन में भी कोई जिज्ञासा है तो वो भी अपने सवाल डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। उसके लिए टेलीफोन नंबर बता देते हैं।
जी, हमारे टेलीफोन नंबर है, दिल्ली से बाहर के श्रोता अगर हमें फ़ोन कर रहे हैं तो वो हमारे दिल्ली का एसटीडी कोड यानी शून्य एक एक ज़रूर लगाएं हमारे टेलीफोन नंबर से पहले। और हमारे स्टूडियो के लैंडलाइन नंबर है two three four two one zero eight one और two three four two one zero eight two, यानी तेईस बयालीस दस इक्यासी और तेईस बयालीस दस बयासी। ये दोनों वो टेलीफोन नंबर है जिसके माध्यम से आप डॉक्टर साहब से जुड़ सकते हैं, डॉक्टर दिनेश कुमार से। जैविक खेती की तकनीकी से विषय पर जो भी संबंधित प्रश्न है वो आप उनसे पूछ सकते हैं और अपने सवालों का जवाब ले सकते हैं।
तो डॉक्टर साहब, आपका कार्यक्रम में स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि हमारे किसानों के लिए जैविक खाद क्यों आवश्यक है?
जी बिल्कुल, देखिए जैविक खाद बहुत ज़रूरी होती है क्योंकि हमारी मिट्टी की जो उर्वरता है वो लगातार कम होती जा रही है। क्योंकि मिट्टी की उर्वरता में तीन मुख्य चीजें आती हैं, उसके भौतिक गुण, रासायनिक गुण और जैविक गुण। तो भौतिक गुण में जैसे मिट्टी की संरचना है, अगर उसमें हम जैविक खाद नहीं डालते हैं तो मिट्टी की संरचना हमारी खराब होती है, उसके बारीक बारीक कण हो जाते हैं। मिट्टी में ढेले बने रहना बहुत जरूरी है और ये छोटे छोटे जो ढेले बनते हैं ये उत्पादकता में हमारी बहुत मदद करते हैं। साथ ही साथ मिट्टी के अंदर जो जल धारण क्षमता होती है उसको भी ये ढेले बढ़ाते हैं। तो अगर हम सिर्फ रासायनिक खादों का प्रयोग करते हैं तो मिट्टी के भौतिक गुणधर्म में जो है गिरावट आ जाती है। साथ ही साथ मिट्टी के अंदर रहने वाले जो जीव होते हैं जो हमारी उत्पादकता और उत्पादन को बढ़ाते हैं, उनकी संख्या में भी कमी हो जाती है, क्योंकि ये जो जैविक खाद हैं ये उनकी खुराक होती है, उनका भोजन होता है। अगर उनको अपना भोजन नहीं मिलेगा तो उनकी संख्या कम हो जाएगी और पोषक तत्वों की उपलब्धता भी कम हो जाती है।
अच्छा, जैविक खादों में हम कौन कौन से खादों को शामिल करते हैं?
देखिए, जहां तक जैविक खेती की बात है तो जैविक खेती में हम रासायनिक खादों का प्रयोग नहीं करते, हम जो जैविक खाद हैं उनका प्रयोग करते हैं। यानी पौधों से प्राप्त खाद या जानवरों से प्राप्त जो खाद होते हैं सिर्फ उन्हीं का प्रयोग करते हैं। तो इसमें जैसे गोबर की खाद है, इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपके जो बकरी है, भेड़ है, इनकी खाद होती है। वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ हरी खाद का प्रयोग कर सकते हैं, खलियों का प्रयोग कर सकते हैं, जैव उर्वरक है उनका प्रयोग कर सकते हैं।
जी।
और इसके अलावा वर्मी कंपोस्ट है, जैसे केचुए की खाद है, और साथ ही साथ फसलों के जो अवशेष हैं उनका भी प्रयोग हम इसमें कर सकते हैं।
जी।
तो ये सारे हमारे पास विकल्प हैं जैविक खादों के।
तो डॉक्टर साहब, अगर जैविक खेती की हम यहाँ पर बात करें तो जैविक खेती की शुरुआत जो हमारे किसान करना चाहते हैं तो वो उसकी शुरुआत किस तरीके से कर सकते हैं?
जी जी। देखिए, जो भी किसान भाई जैविक खेती की शुरुआत करना चाहते हैं तो उनको चार चीजों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। खेती शुरू करने के पहले सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि जो जैविक स्टैंडर्ड्स होते हैं, ऑर्गेनिक स्टैंडर्ड होते हैं, जो राष्ट्रीय मानक है हमारे, वो क्या होते हैं। इनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे कि मानक क्या होते हैं। दूसरा, किसानों को जानना चाहिए कि प्रमाणीकरण की प्रक्रिया क्या होती है जैव उत्पादों के। और तीसरा जो तकनीकी पक्ष है, यानी उत्पादन हम कैसे करें, खेत में चले गए आप, क्योंकि आज जो हमारी परंपरागत खेती है उससे थोड़ी भिन्न होती है जैविक खेती, तो उत्पादन की तकनीकी क्या होगी, ये तीसरी बात है। और चौथी बात है कि बाजार में अपने माल के अच्छे दाम आप कैसे लें। तो इन चार चीजों का ज्ञान किसान भाइयों को पहले रखना होगा जैविक खेती आरंभ करने के पहले।
तो सबसे पहले तो जो ऑर्गेनिक स्टैंडर्ड्स की बात आपने की, ये, ये क्या है और इसके लिए जो मानक क्या खेती के विकसित किए गए हैं?
जी जी जी। जी जी जी। देखिए, मानक का मतलब यह है कि डूज एंड डोंट्स। किसान भाई जब जैविक खेती शुरू करते हैं तब उसमें आप क्या कर सकते हैं, क्या आपको करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए, क्या आपको उसमें डालना चाहिए, किस तरह की तकनीकी आपको अपनानी चाहिए, इनका एक लिखित डॉक्यूमेंट होता है, एक लिखित अभिलेख होता है, मतलब लिखी हुई एक किताब है, उसके हिसाब से खेती करनी पड़ती है। तो उसका हमें ज्ञान लेना होगा। जैसे हम फसल चक्र हैं, फसल चक्र अपनाने में किन किन बातों का ध्यान रखेंगे, ये लिखित रूप में है, उसको हमें अनुपालन करना होता है। अगर हमें पोषक तत्व प्रबंधन करना तो क्या हम डाल सकते हैं, क्या नहीं डाल सकते, ये भी उस डॉक्यूमेंट में लिखा होता है। इसी तरीके से कीड़े मकोड़े बीमारी के नियंत्रण के उपाय भी उसमें सुझाए गए हैं, आप किन चीजों का प्रयोग कर सकते हैं, किन का। तो इस तरह के जो लिखित हमारा डॉक्यूमेंट है वो हमारे एक तरह के मानक है जो किसान भाई को गाइड करते हैं, उनकी मदद करते हैं ये जो उत्पादन में।
डॉक्टर साहब, एक श्रोता लाइन पे आ गए हैं। हेलो।
हेलो, नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी, नमस्कार।
सर हरिंदर सिंह नाम है मेरा। सर मैं मैं भी साइंस ग्रेजुएट हूँ और मैं एक्चुअली हमारे यहाँ जो है धान की खेती होती है, धान करते हैं लोग और फिर गेहूँ करते हैं।
हम्म हम्म।
अच्छा, अब हमारे यहाँ जो सिंचाई की जो सुविधा है वो बम्बा है, तो बम्बा के सारे सारे जितना भी जितना भी जो एरिया है वो सब लोग उसमें वही करते हैं, धान।
ठीक है। जी जी।
और इतने सालों से करते चले आ रहे हैं कि जो मैं उस अनुमान को देखता हूँ तो जो धीरे धीरे एक दिन ऐसा आएगा कि वो खेती जो है आपकी जो उर्वरा शक्ति है वो खत्म हो जाएगी।
जी जी।
मैं कई बार अपने जो सगे संबंधी सब लोग हैं उनको भी बोलता हूँ कि भाई देखो अब आपको दूसरी फसल।
जी। जी जी, सवाल क्या है आपका? सवाल क्या है? सवाल बताइए आप।
हाँ, सवाल मेरा यही है कि लोगों को फिर कैसे समझाया जाए, लोग समझते नहीं इस बात को।
समझ गए।
मैंने कहा कि जैसे आप मक्का वगैरह लगाओ, धान बंद करो, लोग समझते नहीं है।
आप किस आप किस क्षेत्र के रहने वाले हैं?
अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में मेरे जो मथुरा के पास में पड़ता है ये।
अच्छा। जी जी, देखिए बिल्कुल किसान भाइयों को हमेशा हम सलाह देते हैं कि चाहे आप जैविक खेती करें, चाहे परंपरागत खेती करें, चाहे संरक्षण कृषि करें जिसे जीरो टिलेज कहते हैं, शून्य जुताई करके करते हैं, कोई सी भी खेती किसान भाई करें, अगर हम फसलों का अदलाव बदलाव नहीं करेंगे, फसल चक्र नहीं अपनाएंगे तो खेती में टिकाऊपन नहीं आ सकता।
जी।
मृदा की उर्वरता में गिरावट लगातार आता जाएगा अगर हम मोनोकल्चर एक तरह की फसलें ही लगातार उगाते जाएंगे। तो किसान भाइयों को कोशिश करनी चाहिए कि दलहनी और तिलहनी फसलें, चारा वाली फसलें, सब फसलों का आपको रोटेशन करना है, उसमें चक्रण करना है। और फसल चक्र आप कम से कम तीन चार साल का बनाएं, यानी एक फसल एक साल लेने के बाद एक खेत में कम से कम तीसरे या चौथे साल उसमें फसल लें, दूसरे साल कोई और फसल लें। कम से कम आप तो अपने आप को पहले सुधार सकते हैं, इसके बाद दूसरों की तरफ आप ध्यान दें। पहले आप अपने खेत पे इन इसका विविधीकरण फसलों का करें, फिर आप दूसरों से बात कर सकते हैं।
यानी लगातार ज्यादा पानी चाहने वाली फसलों को अगर वो उगाते जा रहे हैं तो हो सकता है कि पोषक तत्व भी जमीन के नीचे चले जाएंगे।
जी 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 बिल्कुल, बहुत दिक्कत होती है।
बिल्कुल, तो फसल चक्र का भी बहुत महत्व है। अच्छा, आपने डॉक्टर साहब प्रमाणीकरण की भी बात की, इसका क्या महत्व है और क्या प्रमाणीकरण की संस्थाएं भारत में कार्य कर रही हैं और कर रही हैं तो ये किसान इसकी जानकारी कहाँ से प्राप्त करें?
जी बिल्कुल, देखिए मैंने चार बातें बताई थी, एक की तो चर्चा हो चुकी है, मानक जो आपने पूछा था।
दूसरा प्रमाणीकरण है। किसान भाइयों, प्रमाणीकरण का मतलब होता है एक सर्टिफिकेट लेना, एक प्रमाण पत्र लेना, एक सनद लेना। यानी आपको कोई संस्था सनद दे दे कि भाई ये जो इन्होंने जैविक खेती की है, जो इन्होंने उत्पादन किया है, इसमें आपने जैविक पद्धतियों को अपनाया, यानी जैविक तरीकों से आपने खेती की है। तो उसके लिए सबसे पहले तीन साल का रूपांतरण काल होता है, उसकी भी गारंटी, उसका भी जो चेक है, इंस्पेक्शन है, वो प्रमाणीकरण संस्था करती है। तो प्रमाणीकरण दो तरह का होता है। एक प्रमाणीकरण होता है जिसमें पैसा लगता है, उसे तृतीय पक्ष प्रमाणीकरण कहते हैं, थर्ड पार्टी प्रमाणीकरण। ये जो है एपीडा एक संस्था है भारत सरकार की, वाणिज्य मंत्रालय की, हमारे देश का वाणिज्य मंत्रालय है एक, उसकी एक संस्था है एपीडा। एपीडा जो तृतीय पक्ष है, थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन प्रमाणीकरण करवाती है। ये चालीस पचास हजार रुपए प्रति एकड़ लेती है। इसका फायदा ये होता है कि आप अपने उत्पाद को दूसरे देश में बेच सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, निर्यात कर सकते हैं। और दूसरा हमारा होता है पीजीएस, पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम, जो गाजियाबाद में एक इंस्टीट्यूट है, राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र, वो प्रमाणीकरण करता है, जो कि बिल्कुल निःशुल्क होता है।
जी डॉक्टर साहब इस पे जानकारी आपसे फिर से लेंगे, लेकिन अभी हमारे साथ एक और हमारे श्रोता लाइन पर जुड़े हैं।
जी
हेलो।
हेलो मैम जी नमस्कार।
जी नमस्कार, अपना नाम बताएं, कहाँ से बोल रहे हैं? स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
मेरा नाम राजेश कुमार है और मैं जम्मू कश्मीर से बोल रहा हूँ।
जी राजेश जी, अपना प्रश्न करें।
मेरा प्रश्न इस प्रकार से है कि जैसे कि हम खाद हमारे पास होता है गोबर का, और उसके बाद हमारा पोल्ट्री फार्म भी है, और पोल्ट्री फार्म की जो पिट्ठू होती है मुर्गे की, इसको भी हम अपनी फसल में डाल सकते हैं क्या?
जी बिल्कुल, ये जो मुर्गी की खाद है, ये तो आपकी जो हमारी वैसी खाद होती है जानवरों वाली, पशुओं वाली, गाय भैंस वाली होती है, उससे ज्यादा कीमती होती है। इसको सिर्फ आपको कंपोस्ट करना है। जैसे हम गोबर की खाद को इकट्ठा छह महीना घर में करके रखते हैं, फिर वो गल सड़ जाती है, फिर उसका प्रयोग करते हैं। तो इसी तरह से आपकी जो पोल्ट्री की मुर्गी की खाद है उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको करना यही होगा, एक जगह आप गड्ढा बना के उसको इकट्ठा कर लें और उसको चार पांच महीने गलने सड़ने दें और फिर आप उसका प्रयोग कीजिए। इसमें तो नाइट्रोजन लगभग लगभग तीन साढ़े तीन प्रतिशत होती है, बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन होती है, क्योंकि मुर्गियां दाना खाती हैं। दाना खाने में दानों में हमारे प्रोटीन और नाइट्रोजन ज्यादा होती है, तो उनकी जो विष्ठा होती है, जो उनका मैन्योर होती है, खाद होती है, उसमें नाइट्रोजन बहुत अच्छी होती है।
जी
तो निश्चित तौर पर इसका आप प्रयोग कीजिए।
जी, उम्मीद करते हैं कि राजेश कुमार जी जो कि जम्मू से हमारे साथ जुड़े थे, उन्हें उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे प्रमाणीकरण संस्थाओं के बारे में, तो
जी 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 बिल्कुल, देखिए जी
इसमें एक एक बात खास ये आती है हमारे किसान भाई जैसे कि जैविक उत्पादन कर लेते हैं, कैसे उनको मतलब खरीदने वाले को ये पता लगे कि ये वास्तव में जैविक है, तो शायद इसके लिए भी प्रमाणीकरण जरूरी है।
जी जी बिल्कुल, बहुत सही आपने सलाह दी और और बात रखी।
कि जो हमारे उपभोक्ता हैं, जो बाजार में हमारा सामान खरीदने जा रहे हैं, उनको कैसे विश्वास दिला जाए कि ये जो उत्पाद है ये वाकई ऑर्गेनिक है या नहीं है। तो इसके लिए उनको सभी उपभोक्ता को सलाह दी जाती है कि आप जो भी उत्पाद खरीदें उस पर देखें कि कोई लोगो है या नहीं है। इसमें दो तरह के लोगो होते हैं, एक तृतीय पक्ष प्रमाणीकरण का लोगो मिलता है जो इंडिया ऑर्गेनिक का लोगो होता है, ये हमारा एपीडा से मिलता है। वो उस पर आपके जो पैकिंग होगी या जो बैग होगा उस पर निश्चित तौर पे इंडिया ऑर्गेनिक का लोगो लगा होगा, उसको देख लें। इसी तरीके से अगर हमने पीजीएस से प्रमाणीकरण करवाया है, राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र गाजियाबाद वाला जो प्रमाणीकरण है उसको अगर हमने कराया तो उस पर भी आपके पीजीएस ग्रीन एक लो, लोगो का मतलब एक मूर्ति सी होती है,
जी।
हम्म
एक तस्वीर समझ लीजिए, और
हम्म हम्म। जी।
निशान बनता है।
निशान हो गया। और इसी तरह से दूसरा होता है पीजीएस ऑर्गेनिक। तो ये जो तीन लोगो मैंने बताए, इन लोगों को उपभोक्ताओं को देखना चाहिए। और आजकल तो एफएसएसएआई का भी लाइसेंस नंबर आने लगा है ऑर्गेनिक उत्पादों पर, जिसको उपभोक्ता देख के और सामान खरीद सकते हैं। ये जेन्युइन उत्पाद होंगे आपके।
जी डॉक्टर साहब, एक और हमारे श्रोता हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, आइए उनसे पूछते हैं उनका सवाल। हेलो।
नमस्ते मैडम जी नमस्ते।
जी नमस्कार, कहाँ से बोल रहे हैं आप, अपना नाम बताएं।
साहब नाम है यूपी जालौन से बोल रहे हैं।
जी प्रताप जी, अपना प्रश्न करें।
मैं ये पूछना चाहिए मैडम जी जैसे खेतों में गोबर की खाद किस तरह डालना है कि कौन से सीजन में डालना है बखर के डालना है जुताई करने के बाद या जुताई के बाद?
जी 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 बिल्कुल। देखिए, गोबर की खाद बहुत कीमती खाद है और बड़ी अच्छी बात है कि आप गोबर की खाद तैयार करते हैं। पहला तो ध्यान आपको ये रखना है कि कम से कम पाँच छह महीने वो गली सड़ी खाद हो, कच्ची खाद गोबर की नहीं डालनी है। दूसरा, आप जहां तक कोशिश हो सके अपनी जो बुआई आप करते हैं फसल की, उसके कम से कम 25-30 दिन पहले, एक महीना पहले अपनी गोबर की खाद खेत में डाल दें। और गोबर की खाद खेत में डालने के बाद आप ये भी ध्यान रखें कि अगर उसको आप तुरंत खेत में नहीं मिलाते हैं, अभी किसी वजह से नहीं मिला पा रहे हैं, तो उसकी जो ढेरियां हैं छोटी छोटी, वो ढेरियां बने रह, बनी रहने दें, फैलाए ना उसमें। लेकिन अगर आपके पास जुताई के साधन उपलब्ध हैं तो आप उसको फैला के खाद को और फिर ऊपर से जुताई करें। जो पट जमीन होती है जिसमें अभी जुताई नहीं की गई है, उसमें आपको गोबर की खाद डालनी है, यानी फसल काटने के बाद आप गोबर की खाद डालें, उसे फैला दें, लेकिन फैलाने के तुरंत बाद उसको मिट्टी में अच्छी तरह से मिलाना बहुत जरूरी होता है।
जी, तो डॉक्टर साहब एक सवाल यहाँ पे ये आता है, कोई किसान भाई अगर जैविक खेती करना चाहता है और पहले वो परंपरागत तरीके से उर्वरकों का भी प्रयोग कर रहा है, वो उर्वरकों का प्रयोग एकदम बंद कर देगा तो क्या केवल जैविक डालने से फसल उत्पादन पर असर नहीं पड़ेगा?
जी।
पड़ेगा तो किस प्रकार से प्रबंधन करें?
जी बिल्कुल, देखिए इसमें तीन साल का रूपांतरण काल होता है और हमारी फसलें और हमारी जो मिट्टी है वो रासायनिक उर्वरकों के लिए आदी हो चुकी होती है, और अचानक अगर हम जैविक खेती की तरफ उसको बदलें तो निश्चित तौर पर उसको झटका लगता है, उसको शौक लगता है।
हम्म।
मान लीजिए हम हैं, हम एक कोई खास तरह का भोजन रोज खाते हैं, सालों से खाते आ रहे हैं, और अचानक ही कोई हमें नया पदार्थ, नया भोजन दे दिया जाए तो हो सकता है हम उसे अच्छे से ना खा पाए, कुछ हमें समय लगे उसमें एडजस्ट होने में। तो यही मिट्टी की बात होती है, उसकी उत्पादकता में कमी आती है।
अगर जैविक खेती की तरफ हम जाते हैं तो कम से कम दो साल तीन साल पैदावार में गिरावट आती है। हालांकि ये पैदावार में जो गिरावट आती है क्षेत्र विशेष के और फसल के हिसाब से निर्भर होती है। अब जैसे मान लीजिए उत्तराखंड या जो हमारे उत्तर पूर्वी राज्य हैं, वहां पे हम जैविक खेती करेंगे तो वहां पे पैदावार में कमी बहुत कम आएगी, क्योंकि वहां की खेती लगभग जैविक खेती हो रही है, सिर्फ उसे नाम देने नाम देना बाकी होता है।
जी।
इसी तरीके से पंजाब हरियाणा में अगर हम जैविक खेती पे जाते हैं तो यहाँ गिरावट 35-40 प्रतिशत तक अगली फसल की पैदावार में आ सकती है।
डॉक्टर साहब एक श्रोता लाइन पे हैं, उन्हें सुन लेते हैं। हेलो।
मैं रामपाल बोल रहा हूँ। गोबर की खाद इकट्ठी कर रखी है जी।
जी
मैं उसमें मिट्टी की परत लगा सकता हूँ नहीं?
जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। देखिए अब आपको कम से कम चार पांच महीने उसको रखना पड़ेगा और बरसात का समय आ रहा है क्योंकि उसमें पानी जाएगा तो धुल के वो सब बाहर चली जाएगी। तो बड़ा अच्छा होगा कि आप उसके ऊपर मिट्टी की परत चारों तरफ से एक चढ़ा दें, पांच सेंटीमीटर मोटी, तो काफी अच्छा रहेगा। लेकिन उसमें जगह जगह आप उसमें छेद कर देना, जगह जगह उसमें छेद कर देना जिससे कि हवा का आदान प्रदान होता रहे।
उम्मीद करते हैं कि ये जो हमारे श्रोता हमारे साथ जुड़े बागपत से, इन्हें इनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। और श्रोताओं, अगर आप भी जैविक खेती की तकनीकियों से जुड़ी हुए कोई भी सवाल का जवाब चाहते हैं तो आप सीधे हमारे स्टूडियो में फोन कर सकते हैं। हमारे टेलीफोन नंबर है शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक और शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य आठ दो।
तो डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बताया कि अगर हम जैविक उर्वरकों से ही खेती करना चाहते हैं और एकदम उर्वरकों को छोड़ देते हैं तो फसल के उत्पादन पर असर पड़ता है, तो ऐसे में प्रबंधन कैसे करें?
जी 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 बिल्कुल। अब हमें करना क्या होता है, सबसे पहले जो पोषक तत्वों के प्रबंधन की बात है तो मिट्टी के पीएच में हमें सुधार लाना होता है। कई बार ऐसा होता है हमारी मिट्टी अम्लीय क्षारीय हो जाती है, तो उस दशा में हमें मिट्टी को अपनी उदासीन बनाना पड़ता है।
फिर एक श्रोता आ गए हैं डॉक्टर साहब, पहले ले लें उनको।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
हेलो,
नमस्कार डॉक्टर साहब।
कौन
नमस्कार जी, नमस्कार
मैं बलदेव बोल रहा हूँ जी, जड़ोला गांव से, दिल्ली।
जी?
डॉक्टर साहब, ये एलोवेरा की खाद भी बना सकते हैं?
जी बिल्कुल, एलोवेरा क्या जितने भी हमारे पौधे होते हैं, खरपतवार होते हैं, यहाँ तक के जलकुंभी जो होती है, पानी में जो खरपतवार होते हैं, जो भी हमारे ये चीजें हैं, वानस्पतिक चीजें हैं, सबकी हम खाद बना सकते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं है।
उम्मीद कर हाँ।
यानी जो घरों में भी अगर बात करें तो सब्जी के जो अवशेष होते हैं।
हाँ, बल्कि एलोवेरा तो आपका वैसे भी बहुत महंगा बिकेगा,
जी।
हाँ,
तो आप तो उसका मेडिसिनल वैल्यू है उसकी, उसको उस तरह से बेचिए। लेकिन फिर भी हाँ, कोई सूखा है, गला सड़ा खराब है आपका, तो जो भी जैवों के हमारे उत्पाद है जैविक है, उनकी निश्चित तौर पे आप खाद बना सकते हैं।
तो हम प्रबंधन की बात कर रहे थे डॉक्टर साहब।
जी बिल्कुल, देखिए प्रबंधन में पोषक तत्वों के सबसे पहले हमारे मिट्टी का पीएच मान जो है वो सही करना होता है। अगर मिट्टी अम्लीय है तो उसमें चूना डाल सकते हैं और अगर क्षारीय है तो जिप्सम का प्रयोग हम कर सकते हैं। कई बार निक्षालन नमक जो होते हैं उनका निक्षालन करना पड़ता है।
जी डॉक्टर साहब एक और कॉलर हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर है, आइए उनसे पूछते हैं उनका सवाल। नमस्कार, कहाँ से बोल रहे हैं आप? स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
मैं फरीदाबाद से बोल रहा हूँ मैम, हरिंदर सिंह नाम है। सर मैं जानना चाह रहा हूँ, जैसे ये जो वीड्स वगैरह जो होते हैं, जैसे आप बता रहे थे अभी जलकुंभी हो गया और भी इस तरह की फल सब्जियां वगैरह हो गई, तो इनसे जैसे हम जैविक खाद बना सकते हैं, लेकिन इसमें ना जैसे डिकम्पोज करने के लिए कोई डिकम्पोजर आता है, डॉक्टर साहब वो क्या है, कहाँ मिलेगा?
हम्म हम्म। देखिए आजकल बहुत सारे ऐसे डिकम्पोजर आ रहे हैं जो बहुत जल्दी वो काम कर सकते हैं। हालांकि अब बिना डिकम्पोजर के भी आपके जो घरों के अवशेष होते हैं, छिलके, फल, गली सड़ी सब्जियां, इनको आप अपने आप वैसे भी ये गल सड़ जाती हैं, लेकिन अगर आपको स्पीड अप करना है, तेज करना है प्रोसेस को, तो हमारे संस्थान से आप पूसा डिकम्पोजर भी ले सकते हैं। और बहुत सारी सरकारी संस्थाएं ऐसी हैं जो इसकी बिक्री करती हैं, वहां से आप ले सकते हैं। फिर भी मैं तो यही सलाह दूंगा, आप बड़ी आसान तकनीक हो, होती है, एक टैंक ले सकते हैं आप, प्लास्टिक के टैंक आते हैं, दूसरे टैंक आते हैं, उनमें जगह जगह सीधे सीधे छेद कर दें और उसके अंदर आप डालते जाएं, बीच बीच में हल्का पानी छिड़क दें, तो आपकी घर पे ही जो है खाद, जैविक खाद तैयार हो जाएगी।
जी डॉक्टर साहब हमारे साथ हमारे एक और श्रोता जुड़े हैं, आइए उनसे भी पूछते हैं उनका प्रश्न। हेलो जी नमस्कार, अपना नाम बताएं, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार जी। जी मैं जयवंत बोल रहा हूँ जी रोहतक से।
जी अपना प्रश्न कीजिए।
हाँ जी, प्रश्न ये है जी, दोबारा रिपीट करना, ये जो थर्ड पार्टी का जो ये प्रमाणीकरण है, वेरिफिकेशन एपीडा से जी, इसमें जो चालीस पचास हजार रुपये आप बता रहे हो, ये पर ईयर के लगते हैं कि तीन साल का एक बार?
जी जी जी, ये एक साल का है, एक साल का।
ये एक साल का।
देख हाँ
अच्छा जी, ये बनने के बाद में अगर हम एक्सपोर्ट करें तो उसमें क्या क्या दिक्कत आएंगी?
देखो, दिक्कत कुछ नहीं आएगी आपको।
हाँ जी।
आपका जो एक्सपोर्ट करने की पद्धति होती है, जो भी हमारे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट हैं उनका एक्सपोर्ट करते हैं, वो एपीडा के थ्रू ही होगा।
हाँ जी, वो।
एपीडा के थ्रू ही एक्सपोर्ट करते हैं हम Agriculture की कमोडिटीज का। जो भी सरकारी कानून होंगे, रूल होंगे, उनके मुताबिक आप निश्चित तौर पे अपने माल का निर्यात कर सकते हैं।
तो उम्मीद करते हैं कि इनको भी इनके सवाल का जवाब मिल गया होगा।
जी जी
डॉक्टर साहब आप बहुत ही अच्छी जानकारी दे रहे हैं हमारे आज के विषय पर, जैविक खेती की तकनीकियां विषय पर आज हम बात कर रहे हैं श्रोताओं, और आप लगातार हमसे जुड़ते रहिए।
बिल्कुल। और डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बताया कि पीएच को ठीक करना है, इसके अलावा मिट्टी की जांच करा लेंगे हमारे किसान भाई।
जी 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 जी
बात यह है कि क्या वो एकदम उर्वरकों को छोड़ सकते हैं?
जी बिल्कुल, वो तो देखिए छोड़ना ही पड़ेगा। अगर जैविक खेती की तरफ जाते हैं तो पहले दिन से ही आपका जो रूपांतरण काल है वो तीन साल का होता है। तो ये तीन साल आप कुछ भी जो रसायनों का प्रयोग नहीं कर पाएंगे, तो पहले दिन से ही अगर जैविक खेती अपनानी है तो इनका प्रयोग आपको छोड़ना पड़ेगा। फिर आप जो जैविक हमारे संसाधन है उनको डालें।
डॉक्टर साहब लगातार फोन आ रहे हैं, एक और श्रोता लाइन पर हैं। हेलो।
यूपी जालौन से बोल रहे हैं सर। ये कह रहे हैं गोबर की खाद सर कौन से सीजन में डालें जो हंड्रेड परसेंट अच्छी बैठे और पैदावार बढ़िया हो?
देखिए, सीजन तो आपका उपलब्धता पे ज़्यादा निर्भर करता है, क्योंकि बहुत लंबे समय तक आप घर पे भी उसको नहीं रख सकते। जब ये तैयार होगी तभी तो आपको डालनी पड़ेगी, ऐसा तो
जी।
और दूसरी बात यह भी है, जब खेत खाली होंगे तभी डाल पाएंगे।
नहीं है। हाँ, तो ऐसा तो कुछ नहीं है, आप फसल के हिसाब से डालें। और फिर भी अगर आप बहुत ही बारीकी में जाना चाहते हैं तो जब बरसात आने को हो इसके पहले आप उसको डालें। बरसात आने के करीब 20 दिन 25 दिन पहले डालें। जैसे अब अब हमारे यहाँ 20 जून 25 जून के बाद सामान्य तौर पर बरसात आती है इधर, तो आप उसके एक मई के अंत में आप डाल दें और फिर जुताई कर दें। उसके बाद बरसात का इंतजार करें या अगली फसल आप बो सकते हैं। तो बरसात से थोड़ा सा पहले आप डालेंगे तो उसका प्रभाव काफी अच्छा आपको मिलेगा, क्योंकि उसमें फिर नमी हो जाती है मिट्टी में। नमी होने से वो जल्दी गलती सड़ती अच्छे से और गर्मी भी अच्छी होती है, तो वो समय ज्यादा ठीक रहेगा इसके लिए।
नमस्कार सर।
क्या नाम है आपका और कहाँ से बोल रहे हैं?
जी सर, सोनीपत से रवि बात कर रहा हूँ सर।
हाँ जी।
तो ये पूछ रहा हूँ, जैसे कभी कभी मतलब कच्ची खाद डाल देते हैं, उसमें सर दीमक की दिक्कत आती है, उसके नियंत्रण के लिए एक बार कुछ बता सके तो।
हाँ।
देखिए, आपके सवाल में ही आपका उत्तर छुपा हुआ है।
हाँ।
आप खुद कह रहे हैं कि कच्ची खाद हम गोबर की डालते हैं और उसमें दीमक आ जाती है, तो ये तो उत्तर आप खुद ही दे रहे हैं। तो कच्ची खाद हमें डालनी नहीं है, उसको आप थोड़ा सा एक महीना दो महीना और इंतजार करें, उसको अच्छी तरह से गलने सड़ने दे। और वैसे भी तो कच्ची खाद को खेत में जाके एक बार सड़ना होगा, तो आप कृपया उसमें जो है जबरदस्ती फिर हमें रासायनिक दवाइयां डालनी पड़ेंगी, तो आप कच्ची खाद ना डालें, अच्छी तरह से गली सड़ी खाद का ही प्रयोग आपको करना है।
डॉक्टर साहब, जैविक खेती में फसल सुरक्षा की जो हम बात करते हैं, इससे क्या तात्पर्य है?
देखिए, फसल सुरक्षा का मतलब होता है कि हम अपनी फसल को कीड़े मकोड़े और बीमारियों से बचाएं, क्योंकि हम इसमें जो कृत्रिम रसायन है, पेस्टिसाइड है, रासायनिक है, हमारे रसायन है, उनका प्रयोग नहीं करते। इसके अलावा हम बहुत सारे वृद्धि नियामकों का जो ग्रोथ रेगुलेटर है उनका प्रयोग भी नहीं करते। तो जी जी हॉर्मोन्स।
हॉर्मोन्स वगैरह जो है।
तो कुल मिला के एक इसमें हमें सस्य विधियों को, कल्चरल विधियां है या निवारक उपाय है, उनको अपनाना चाहिए।
आ गए हैं एक श्रोता और हमारे लाइन पे। हेलो, नमस्कार जी, कहाँ से बोल रहे हैं?
हाँ जी सर नमस्कार। सर मैं पुनीत तिवारी बोल रहा हूँ, जिला जौनपुर से।
हाँ जी, बताइए क्या प्रश्न है आपका?
सर हम ये पूछना चाह रहे थे, जैसे हम गोबर खाद डालते हैं तो क्या ये अगर हम ये डाई जो खाद आती है जो डाले उसको अगर न डालें
डीएपी।
जी जी
तो क्या इससे पैदावार सही होगा या नहीं होगा?
देखिए, आप परंपरागत खेती अगर कर रहे हैं तो आपको ये सलाह दी जाती है कि आप मिट्टी की जांच के आधार पर उर्वरकों का और खादों का प्रयोग करें। अगर केमिकल फार्मिंग आप कर रहे हैं तो आपको दोनों का ही प्रयोग करना पड़ेगा। आपको बेहतर होगा कि मिट्टी की जांच के आधार पर करें, लेकिन ये जो जैविक खाद होती है आपकी, इनसे पोषक तत्वों की आपकी जो खेती है उसमें पूर्ति नहीं हो पाएगी, तो आपको डाई खाद डालनी ही पड़ेगी और गोबर की खाद भी आप डालें। इसके अलावा डाई की जरूरत आपको पड़ सकती है और वो आप मिट्टी की जांच के आधार पर डालें।
जी डॉक्टर साहब, तो ये तो रही हमारे श्रोताओं के सवालों के जवाब, लेकिन यहाँ पर अब जो है हमारे कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है, तो हम बहुत जी जी
और लगता है प्रश्न तो बहुत है हमारे किसान भाइयों के
जी जी
तो अब हम बहुत संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे कि जैविक खेती के बारे में आप अंत में हमारे श्रोताओं से क्या कहना चाहेंगे?
लगातार।
जी बिल्कुल, देखिए जैविक खेती में तमाम संभावनाएं हैं, रोजगार के बहुत सारे अवसर अवसर हैं। जो हमारे ग्रामीण युवक हैं वो इसके जो इनपुट है, जैसे आज गोबर की खाद की बहुत चर्चा हुई है, कंपोस्ट खाद है, इस तरह की खादों का उत्पादन करके बाजार में बेच सकते हैं, अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं, रोजगार ले सकते हैं। इसी तरीके से जो खेती बाड़ी से प्राप्त उत्पाद है जैविक खेती के, उनका विपणन कर सकते हैं, उनकी प्रोसेसिंग कर सकते हैं, उनमें मूल्य संवर्धन कर सकते हैं जैविक उत्पादों का और मुनाफा कमा सकते हैं, रोजगार ले सकते हैं।
तो यानी कि बहुत सारे फायदे हैं जैविक खेती के, सिर्फ किसानों को ही नहीं बल्कि और भी बहुत सारे ऐसे लोगों को निरंकार जो इसमें रोजगार के अवसर खोजते हैं। तो आज की इतनी सारी ढेर सारी जानकारियां देने के लिए विषय से संबंधित, और डॉक्टर साहब आप स्टूडियो में आए, इतनी सारी जानकारी दी, इतने सारे सवालों का जवाब दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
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 जी, और निरंकार इसी के साथ हमारे कार्यक्रम का समय जो है वो यहीं पर समाप्त होता है। तो अपने श्रोताओं से लेते हैं आज के लिए विदा। कार्यक्रम किसान की बात सुनने वाले सभी श्रोताओं को मेरा यानी कोमल
और निरंकार की ओर से नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।